Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज के इस Video में लोग बेस्ट एक्सप्लेनेशन और conversion के साथ जानेंगे कि एक dismil में कितने वर्ग gaj होते हैं और एक dismil में कितने वर्ग foot होते हैं और एक dismil में कितने वर्ग metre होते हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोगों को यह पता नहीं होता है। तो दोस्तों कोई बात नहीं, आप इस Video को केवल एक बार ध्यान से तक देख लीजिए, आप यह खुद से निकालना सीख जाएंगे और याद भी हो जाएगा कि एक dismil में कितने वर्ग gaj या कितने वर्ग foot या कितने वर्ग metre होते हैं। तो दोस्तों आप जल्दी से Video को लाइक कर दीजिए और ध्यान से सीखते रहिए। तो दोस्तों सबसे पहले हमको पता करना है कि एक dismil में कितने वर्ग gaj होते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको याद रखना होगा कि सौ dismil में कितने एकड़ होते हैं। तो आपको याद रखना है कि सौ dismil में एक एकड़ होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमको पता करना है कि एक dismil में कितने वर्ग gaj होते हैं। तो हम क्या करेंगे, हमको पता है कि सौ dismil बराबर एक एकड़, तो इस एक एकड़ के मान को हम क्या करेंगे तो वर्ग gaj में चेंज कर देंगे। तो दोस्तों इससे पहले जो Video बनाए हुए थे बीघा, एकड़ और हेक्टेयर के बारे में, उसमें हम बताए हुए थे कि एक एकड़ में कितने वर्ग gaj होते हैं। अगर आप नहीं देखे उस Video को तो Video को डिस्क्रिप्शन में उस Video का लिंक दिया गया है, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बताए हुए थे वहाँ पर कि एक एकड़ में आपको बताए हुए थे कि चौवालीस गुने एक सौ दस क्या होता है, तो यहाँ पर वर्ग gaj होता है। और दोस्तों यहाँ पर वर्ग gaj, gaj को क्या कहते हैं इंग्लिश में, तो yard कहते हैं। इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। यानी वर्ग gaj को square yard कहेंगे, ठीक। तो अब देखिए यहाँ पर इसको सबसे पहले गुना कर लेते हैं। तो देखिए जब आप इसको गुना करेंगे यहाँ पर आ जाएगा अड़तालीस चालीस, यानी चार हज़ार आठ सौ चालीस। यहाँ पर क्या आ जाएगा तो वर्ग gaj आ जाएगा। कितना में, तो यहाँ पर सौ dismil में आ जाएगा। सौ dismil बराबर कितना वर्ग gaj होगा, तो चार हज़ार आठ सौ चालीस वर्ग gaj हो जाएगा, ठीक है। तो हमको यहाँ पर एक dismil में पता करना है। तो सबसे पहले हम चलिए एक dismil बराबर पता कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सौ dismil का मान मालूम है, तो हम क्या करेंगे तो एक dismil का पता करने के लिए क्या करेंगे, तो यहाँ पर देखिए ये सौ dismil बराबर है इतना, तो इसमें एक dismil का मान निकालने के लिए इसमें हम सौ से इस सौ से भाग कर देंगे। तो देखिए भाग कर देते हैं, चार हज़ार आठ सौ चालीस में सौ से भाग कर देंगे। यहाँ पर देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। और यहाँ पर देखिए दस से इसमें भाग करेंगे तो देखिए दस से किसी भी संख्या में भाग करना बहुत ही आसान होता है। कैसे करते हैं भाग, तो देखिए इसमें भाग करना है तो इसको यहाँ पर लिख लीजिए चार सौ चौरासी यहाँ पर लिख लीजिए, क्योंकि जीरो से जीरो कट गया है। और दस से भाग करना है तो दस में जितना जीरो रहेगा लास्ट से उतना अंक बाद दशमलव लगाएंगे। तो दस में एक ही जीरो है तो लास्ट से एक अंक बाद दशमलव लगा देंगे। यानी एक dismil बराबर आपका यहाँ पर पता चल गया है कि अड़तालीस दशमलव चार वर्ग gaj पता चल गया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमको पता चल गया है, तो यहाँ पर लिख देते हैं कि एक dismil बराबर कितना वर्ग gaj होता है, तो अड़तालीस दशमलव चार वर्ग gaj होता है, ठीक है। तो दोस्तों अब देखिए हमको दूसरे नंबर पर पता करना है कि एक dismil में कितने वर्ग foot होते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एक dismil में जो वर्ग gaj निकल कर आया है इसी को हम क्या करेंगे, तो वर्ग foot में चेंज कर देंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको याद होना चाहिए कि एक gaj बराबर कितना foot होता है। तो आप याद रखिएगा कि एक gaj बराबर तीन foot होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर वर्ग gaj निकालना है तो दोनों तरफ इस तरह से स्क्वायर करेंगे, इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, तो एक वर्ग gaj आ जाएगा। और यहाँ पर स्क्वायर करेंगे तो तीन का स्क्वायर यहाँ पर नौ आ जाएगा और foot का वर्ग स्क्वायर करेंगे तो वर्ग foot आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर पता चल गया है कि ये एक वर्ग gaj बराबर कितना होता है, तो नौ वर्ग foot होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमको पता चला था कि एक dismil बराबर एक dismil बराबर कितना पता चला है, अड़तालीस दशमलव चार वर्ग वर्ग gaj पता चला है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, तो यहाँ पर हमको इस वर्ग gaj को वर्ग foot में चेंज करना है, तो क्या करेंगे, तो यहाँ पर अड़तालीस दशमलव चार में यहाँ पर एक वर्ग gaj के मान को रख देंगे, यानी नौ से इसमें गुना कर देंगे। तो जैसे ही इसमें नौ से हम गुना करेंगे ना, तो यह वर्ग gaj किस में चेंज हो जाएगा, तो वर्ग वर्ग foot में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर गुना कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जैसे ही आप गुना करेंगे, इसमें अड़तालीस दशमलव चार से नौ में गुना करेंगे तो आपका यहाँ पर निकल कर आ जाएगा चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग foot निकल कर आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको पता चल गया है कि एक एक dismil बराबर कितना होता है, तो चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग foot होता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर लिख देते हैं कि एक dismil बराबर कितना वर्ग foot होता है, तो चार सौ पैंतीस दशमलव छः वर्ग foot होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमको तीसरे नंबर पर पता करना है। तीसरे नंबर पर देख सकते हैं कि एक dismil बराबर कितना वर्ग metre होता है। अब देखिए हमको वर्ग gaj और वर्ग foot में तो पता चल गया है और तीसरे नंबर पर वर्ग metre में पता करना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको याद रखना पड़ेगा कि एक gaj बराबर कितना metre होता है। तो आप याद रखिएगा कि एक gaj बराबर जीरो दशमलव नौ एक चार चार metre होता है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे, इस दोनों का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक का स्क्वायर करेंगे तो एक आ जाएगा और gaj का स्क्वायर करेंगे तो वर्ग gaj आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जीरो दशमलव नौ एक चार चार का स्क्वायर करेंगे, यानी दो बार जीरो दशमलव नौ एक चार चार का गुना करेंगे तो आपका यहाँ पर आ जाएगा जीरो दशमलव आठ तीन छः एक वर्ग metre आ जाएगा, ठीक है। तो आप याद रखिएगा कि एक वर्ग gaj बराबर कितना वर्ग metre होता है, तो जीरो दशमलव आठ तीन छः एक metre होता है। यह हम क्यों पता कर रहे हैं, क्यों हम याद रख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए हमको चेंज करना है, यहाँ पर एक dismil के मान को हमको वर्ग metre में चेंज करना है। तो इसके लिए सबसे पहले तो उस मान को यहाँ पर लिख लेते हैं कि एक dismil बराबर एक dismil बराबर हमको यहाँ पर क्या पता चला था कि एक dismil बराबर यहाँ पर पता चला था कि अड़तालीस दशमलव चार वर्ग gaj होता है। तो इसको लिख लेते हैं, तो अड़तालीस दशमलव चार वर्ग gaj होता है, ठीक है। यहीं से हम क्या करेंगे तो इस वर्ग gaj के मान को क्या करेंगे तो वर्ग metre में चेंज कर देंगे, तो हमको पता चल जाएगा कि एक dismil बराबर कितना वर्ग metre होता है। तो चलिए यहाँ पर चेंज कर देते हैं। यहाँ पर देखिए अड़तालीस दशमलव चार में जैसे ही इस वर्ग gaj के जगह पर हम यहाँ पर जीरो दशमलव आठ तीन छः एक से गुना करेंगे, यहाँ पर जीरो दशमलव आठ तीन छः एक से गुना करेंगे, जैसे ही गुना करेंगे तो यह वर्ग gaj जो है अब किस में चेंज हो जाएगा तो वर्ग metre में चेंज हो जाएगा, वर्ग metre में चेंज हो जाएगा। क्यों क्यों गुना कर रहे हैं इसे? क्योंकि हमको पता है कि एक वर्ग gaj बराबर जीरो दशमलव आठ तीन छः एक metre होता है, इसलिए यहाँ पर गुना कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए जैसे ही आप यहाँ पर गुना करेंगे अड़तालीस दशमलव चार में जीरो दशमलव आठ तीन छः एक से गुना करेंगे तो आपका यहाँ पर निकल कर आ जाएगा।
चालीस दशमलव चार छः क्या तो वर्ग metre निकल कर आ जाएगा, ठीक है।
तो इस तरीके से आप याद रखिएगा कि एक dismil बराबर एक dismil बराबर कितना होता है।
तो चालीस दशमलव चार छः वर्ग metre होता है, ठीक है।
और उसके अलावा यहाँ पर इस conversion में जो भी यूज हुआ है उसको भी आप याद रखिएगा। यहाँ पर सबसे पहले तो आपको बताया है कि सौ dismil बराबर कितना होता है, तो सौ dismil बराबर एक एकड़ बताए थे। तो यहाँ पर आपको याद याद रखना है कि सौ dismil बराबर एक एकड़ होता है। और उसके अलावा हम बताए थे कि एक gaj बराबर कितना foot होता है, तो यहाँ पर बताए थे कि एक gaj बराबर तीन foot होता है, तो इसको भी याद रखिएगा। और एक वर्ग gaj बराबर कितना वर्ग foot होता है, तो नौ वर्ग foot होता है। और उसके अलावा यह भी बताए थे कि यहाँ पर देखिए एक gaj बराबर एक gaj बराबर कितना metre होता है, तो यहाँ पर बताए थे कि जीरो दशमलव नौ एक चार चार metre होता है। उसी तरह से एक वर्ग gaj बराबर कितना वर्ग metre होता है, तो यहाँ पर बताए थे कि जीरो दशमलव आठ तीन छः एक वर्ग metre होता है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसान तरीका से खुद से निकाल सकते हैं और हमेशा के लिए याद रख सकते हैं कि एक dismil बराबर कितना वर्ग gaj होता है, कितना वर्ग foot या कितना वर्ग metre होता है। तो दोस्तों Video अच्छा लगा है तो Video को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी Video आपको रेगुलर मिलती रहे।